किसी आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करने से ज्यादा रोचक कार्य यह पता लगाना होगा कि आव्यूह के व्युत्क्रम का अस्तित्व कब नहीं है, अर्थात व्युत्क्रम कब अपरिभाषित है। ऐसा वर्ग आव्यूह जिसके व्युत्क्रम का अस्तित्व ना हो या यूं कहें कि व्युत्क्रम अपरिभाषित हो, उसे हम अव्युत्क्रमणीय आव्यूह या सिंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। तो चलिए देखते हैं कि अव्युत्क्रमणीय आव्यूह या सिंगुलर मैट्रिक्स दिखता कैसा है। अब हम यहाँ पर सरलता के लिए दो बाई दो कोटि के आव्यूह से इस संकल्पना को समझने का प्रयास करेंगे, परंतु वास्तव में आप किसी भी कोटि के वर्ग आव्यूह के लिए समान तर्क को लगा सकते हैं। तो मान लेते हैं कि A एक दो बाई दो कोटि का आव्यूह है और इसके अवयव मान लेते हैं A, B, C और D। अब A का व्युत्क्रम यानी कि A इनवर्स क्या होगा, याद कीजिए। A इनवर्स बराबर होता है एक बटा A का सारणिक यानी कि डिटर्मिनेंट। तो यहां लिख देते हैं मॉड A गुणा A का सहखंडज। अब इस स्थिति में दो बाई दो कोटि के लिए सहखंडज का मान यानी कि एडजॉइंट का मान हमको क्या मिलता है? एडजॉइंट हमें मिलता है ये, इन दोनों अवयवों को A और D को हमें आपस में उलट कर लिख देना है। तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा D और A, और ये बचे अवयव जो हैं उन्हें हमें एक ऋणात्मक चिन्ह के साथ जैसे का तैसा लिख देना है। तो यहाँ आ जाएगा माइनस के B और इधर आ जाएगा माइनस के C। अब प्रश्न यह है कि ये व्यंजक जो हमने सीधे हाथ पर ये जो व्यंजक लिखा है यह किन परिस्थितियों में अपरिभाषित हो जाएगा, सोच के देखिए। देखिए यहाँ पर ये जो आव्यूह दे रखा है इसके अवयव जो है वो एक ही तो संख्याएं हैं जिनको हमने बस उलट के या ऋणात्मक चिन्ह के साथ लिख दिया है। अब चूंकि A एक परिभाषित आव्यूह है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि यहाँ पर कौन सी संख्याएं आ रही हैं। लेकिन यदि A का सारणिक शून्य के बराबर है तो हमारे लिए यह एक समस्या की बात है, हम शून्य से भाग नहीं दे सकते। हम कह सकते हैं कि A इनवर्स अपरिभाषित होगा यदि और केवल यदि A का सारणिक शून्य के बराबर हो। चलिए इस बात को लिख लेते हैं। A इनवर्स यानी कि A का व्युत्क्रम अपरिभाषित होगा यदि और केवल यदि ए का सारणिक शून्य के बराबर हो जाए। तो यहाँ लिख देंगे डिटर्मिनेंट ए बराबर शून्य। इसी बात को अंग्रेजी में कुछ इस प्रकार से कहा जा सकता है कि A inverse is undefined if and only if determinant A is equal to zero. चलिए अब इस प्रश्न पर वापस आते हैं और देखते हैं कि सारणिक ए बराबर शून्य का मतलब क्या है और इस स्थिति में हमें व्युत्क्रम क्यों नहीं मिल रहा है, इसको समझने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ ए का सारणिक क्या होगा? हम जानते हैं ए का सारणिक बराबर होगा AD माइनस BC के। अब यदि ए एक अव्युत्क्रमणीय आव्यूह या सिंगुलर मैट्रिक्स है तो हम लिख सकते हैं कि AD माइनस BC बराबर होगा जीरो के। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ AD बराबर होगा BC के। यदि BD शून्य के बराबर नहीं हो तो हम BD से दोनों पक्षों को भाग दे सकते हैं और लिख सकते हैं AD बटे BD बराबर BC बटे BD। इसका अर्थ हो गया A बटे B बराबर C बटे D। मतलब यदि A से B का अनुपात C से D के अनुपात के बराबर है तो A एक अव्युत्क्रमणीय आव्यूह यानी कि सिंगुलर मैट्रिक्स होगा। इसी प्रकार से यदि CD शून्य के बराबर नहीं है तो हम इन दोनों पक्षों को CD से भाग दे सकते हैं और हम लिख सकते हैं AD माइनस BC बराबर जीरो इम्प्लाइज CD से भाग दिया तो मिलेगा A बटा C बराबर B बटा D के। अर्थात यदि A से C का अनुपात B से D के अनुपात के बराबर है तो भी आव्यूह अव्युत्क्रमणीय यानी कि सिंगुलर ही होगा। ध्यान दीजिए a बटा b बराबर c बटा d तथा a बटा c बराबर b बटा d समान कथन है, दोनों का अर्थ एक ही निकल कर आता है। तो चलिए एक उदाहरण से इसको समझते हैं। मान लेते हैं कि हमारा आव्यूह A बराबर है दो आठ एक चार के। अब यहाँ दो से आठ का अनुपात एक से चार के अनुपात के समान है। इसी प्रकार से दो से एक का अनुपात आठ से चार के अनुपात के बराबर है। अतः हम कह सकते हैं कि यह एक अव्युत्क्रमणीय आव्यूह होगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ आव्यूह का सारणिक भी शून्य के बराबर है।